जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Abhyas online class में। मैं हूं कृष्णा दोस्तों। आज हम लोग पढ़ रहे थे दोस्तों जो मध्यकालीन भारत के इतिहास, उसका वन लाइन प्रकार का जो क्वेश्चन सीरीज चल रहा था दोस्तों, उसका ये आठवां part है। अगर आप मेरे सात part नहीं देखे हो तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो का आप आसानी से देख सकते हो। दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को जो रेड बटन है उसमें क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर ले। दोस्तों अगर आप कॉम्पिटिशन exam की तैयारी कर रहे हो या RPF के एसआई पोस्ट की तैयारी कर रहे हो या सीजी भर्ती का जो एसआई का पद है उसके लिए आप तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिए ताकि आपको इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे ये आज का वीडियो।
रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
दोस्तों ये इस वीडियो का आठवां part है। तो जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है दो सौ इक्यासी नंबर से क्वेश्चन ये स्टार्ट हो रहा था। तो क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। बिचौलिया जो है, बिजौलिया शिलालेख किसका संक्षिप्त इतिहास लिखने में सहायक है? तो दोस्तों चौहान जो शासक है उसके जो संक्षिप्त इतिहास को लिखने में सहायक है कौन सा जो शिलालेख है वो बिजौलिया शिलालेख। अगला प्रश्न है, मीराबाई मध्यकालीन भारत की अत्यंत लोकप्रिय महिला संत थी, इसकी आराधना में विश्व, ये किसकी आराधना में विश्वास रखती थी? तो दोस्तों जो भगवान कृष्ण है उसकी आराधना में ये विश्वास रखती थी। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक सिक्के किसके काल में मिले हैं? तो मौर्य काल में जो है सबसे ज़्यादा सिक्के मिले हुए हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, शाहजहां ने अपनी किस इमारत की उत्कृष्ट उत्कीर्ण कराया था कि अगर इस ज़मीन पर कहीं स्वर्गीय आनंद की जगह है तो बस यही है। तो कौन सी जगह की बात कर रहे हैं दोस्तों? वो दीवाने एक खास की बात कर रहे हैं, जहाँ पास क्या है खास लोगों के साथ वो क्या करते थे, मुलाकात करते थे। इसी कारण क्या बोल रहा है उसे स्वर्गीय आनंद की जगह कहा गया है। दोस्तों अगला प्रश्न है, अकबर की जो आहदी सेना है वो क्या है, सबसे विश्वसनीय सेना में से एक थी, जिसे क्या नाम दिया गया था, आहदी सेना। अगला प्रश्न है, जो मुगल कालीन भारत में भू राजस्व किस पर था? तो भू राजस्व जो था दोस्तों वो क्या था, उपज, उपज में हिस्सा था, वही क्या कहलाता था, भू राजस्व का हिस्सा, उपज का हिस्सा होता था। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, पंद्रह सौ चार ईस्वी में आगरा शहर की स्थापना किसने की? दोस्तों जो पंद्रह सौ जो चार ईस्वी में सिकंदर लोधी ने क्या किया था, इसकी स्थापना की। लेकिन दोस्तों जो है इसे छः में क्या किया था, इसे अपना जो है राजधानी बनाया था। पंद्रह सौ छः ईस्वी में क्या किया था, इसे अपना राजधानी बनाया था। अगला प्रश्न है, किस विश्व गुरु पर खुसरो को जहांगीर के विरुद्ध जो है विद्रोह के सहायता करने का आरोप लगाया हुआ था? तो गुरु अर्जुन देव जो है सिख संप्रदाय के, उनके ऊपर क्या हुआ था, जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह का जो सहायता करने का आरोप लगाया हुआ था। तो कौन है वो, गुरु अर्जुन देव। अगला प्रश्न है जो है मुगल सम्राट जहांदार शाह ने जो है के शासन का समय से पूर्व अंत कैसे हुआ? तो उसके जो शासनकाल है उसके समय से पूर्व ही अंत कैसे हो गया, उसका कारण क्या है? एक युद्ध में वह अपने भतीजे द्वारा पराजित हो गया था, जिसके कारण वो भी उसके युद्ध में विरुद्ध हो गए थे। अगला प्रश्न है, शाहजहां के जो है बल्ख अभियान का उद्देश्य क्या था? तो बल्ख अभियान का जो उद्देश्य था दोस्तों, वो काबुल की सीमा से सटे हुए बल्ख और बदख्शां के क्या करना, एक मित्र शासन को लाना था। तो अगला प्रश्न है, मुबारक खान ने किसे आश्रय दिया जिसने तारीख ए मुबारक शाही पुस्तक लिखी थी? तो दोस्तों मुबारक ए जो तारीख ए मुबारक शाही पुस्तक लिखी है वो कौन है दोस्तों? याहिनी बिन अहमद सरहिंदी। इसका नाम अजीब सा है दोस्तों, आप इसे याद रखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो हज की यात्रा करने पर जो पहला भारतीय शासक कौन है? फिरोज तुगलक है दोस्तों। अगला प्रश्न अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न, मुगल शासक शाहजहां के कार्यकाल में पुर्तगालियों का केंद्र था। तो पुर्तगालियों का जो केंद्र था दोस्तों वो कहाँ था? हुगली नदी के तट पर क्या था इसका पुर्तगालियों का शासन केंद्र था। और ये हुगली न, अब क्वेश्चन आता है दोस्तों, हुगली नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? तो कोलकाता जो है क्या है, हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, सन 1527 ईस्वी में बाबर का युद्ध राणा सांगा के साथ हुआ था, किंतु इस युद्ध में सफलता बाबर को मिली थी। इसका कारण क्या है दोस्तों? बाबर के पास क्या थे? शक्तिशाली जो है तोप खाने का होना। तो दोस्तों पहली बार जो भारत ने को तोप दिखाया था, तोप से परिचित कराया था, वो कौन है दोस्तों? बाबर ही है। अगला प्रश्न है, मुगल काल में मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? तो विजार विजारत के नाम से मंत्रिपरिषद को जाना जाता था। अगला प्रश्न है, चंगेज खां के अधीन मंगेलों जो है मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। तो आ, किसके शासनकाल में मंगोलों पर इन्होंने आक्रमण किया था? तो देख लेते हैं दोस्तों, इल्तुतमिश के शासन काल में क्या किया था? चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, सल्तनत काल का प्रथम शासक जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। तो कुतुबुद्दीन मोहम्मद शाह ने अपने आप को क्या किया था? खलीफा घोषित किया हुआ था। अगला प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल में दीवान रियात जो अधिकारी का कार्य क्या था? तो दोस्तों उन अधिकारियों जो दीवान रियात हैं उनका कार्य था व्यापारियों पर नियंत्रण एवं बाजार नियंत्रण में पूरी व्यवस्था का संचालन करना था। तो दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किस मुगल सम्राट के जो है प्रसिद्ध तख्त ए ताउस, जिसे क्या कहा जाता है दोस्तों? मयूर सिंहासन बनवाया था। किस मुगल सम्राट ने प्रसिद्ध तख्त ए मयूर सिंहासन बनवाया था? तो दोस्तों शाहजहां ने क्या किया था? तख्त ए ताउस जो है मयूर सिंहासन का निर्माण कराया था। अगला प्रश्न है, आनंदपाल ने किस विदेशी शासक के विरुद्ध विभिन्न राजाओं के साथ मिलकर एक संघ बनाया था? तो वो आनंदपाल के साथ जो है कौन विदेशी शासक था? वो महमूद गजनवी के विरुद्ध विभिन्न राजाओं के साथ मिलकर क्या बनाया था? संघ बनाया था मोहम्मद गजनी को हराने के लिए। तो दोस्तों अगला प्रश्न देख ले। दोस्तों अगला प्रश्न है 301 नंबर का, सिंध में जो है दिरहम नामक सिक्का किसके द्वारा चलाया गया था? तो दिरहम नामक जो सिक्का चलाया गया था वो अरबों के द्वारा चलाया गया था। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में दक्षिण में हरिहर और बुक्का नामक दो भाई थे, उसने क्या किया था? 1336 ईस्वी में किन स्वतंत्र किस स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी? तो दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी और इसी नगर विजयनगर साम्राज्य का एक फेमस राजा है दोस्तों, आप उसे जानते ही होंगे, तो वो कौन सा है? कृष्णदेव राय। और उसी के जो शासनकाल में एक दरबारी कवि था कौन? तेनालीराम, वो बहुत ही फेमस था। वही उसी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? हरिहर और हर, हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने 1336 ईस्वी में इस जो है साम्राज्य की स्थापना किया था। अगला प्रश्न है, मेवाड़ के किस राणा ने जो है अकबर के अधीन स्वीकार नहीं की और आजीवन संघर्ष किया? तो वो कौन है दोस्तों? महाराणा प्रताप है, जिन्होंने क्या किया था? अकबर की अधीनता को स्वीकार न करते हुए उन्होंने उसके विरुद्ध हमेशा ही के लिए मतलब हमेशा उसका विरोध किया और अपना ही एक साम्राज्य स्थापित करने की कोशिश की। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिंधियों वंश की स्थापना, सिंधिया वंश की स्थापना किसने की थी? तो महा जो है महादजी सिंधिया ने क्या किया था? सिंधिया वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, हिंदू जिसे अकबर ने सात हजार मनसबदार किया, मतलब वो क्या था दोस्तों? मान सिंह था। तो मान सिंह ने क्या किया था? हिंदू जिसे अकबर ने सात हजार मनसब प्रदान किया था। अगला प्रश्न है, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुझके ए बाबरी किस भाषा में लिखा है? तो दोस्तों तुझके बाबरी आत्मकथा है, मतलब स्वयं के द्वारा लिखा हुआ, बाबर के द्वारा क्या है, अपनी आत्मकथा को है वो क्या है, तुर्की भाषा में लिखा हुआ गया है। तो दोस्तों जो इसमें क्या है, एक आत्मकथा होता है और दूसरा क्या होता है, जीवनी होता है। जीवन आत्मा में, आत्मकथा में क्या होता है, स्वयं के जीवन का वर्णन स्वयं के द्वारा किया जाता है। और जीवनी में क्या होता है, दूसरे के जीवन का काल जो है जो दूसरे के द्वारा किया जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, ब्राह्मणों पर जजिया लागू करने वाला पहला मुगल शासक कौन था? तो दोस्तों ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला प्रथम मुगल शासक कौन था? फिरोज तुगलक था। अगला प्रश्न है, तीसरे जो है पानीपत के युद्ध में जाट शासक जो कौन था, सूरजमल की जो क्या भूमिका थी? तो सूरजमल की भूमिका क्या थी दोस्तों, यह युद्ध से अलग रहा। तो उसमें उस, उन्होंने क्या किया था, सूरजमल ने युद्ध में पार्टिसिपेट नहीं किया था। अगला प्रश्न है, विदेशी यात्री पीटर मुंडी जिसने क्या किया था, 1630 से 1632 ईस्वी में बड़े भीषण अकाल का उल्लेख किया है? तो पीटर मुनरी किस मुगल शासक के समय भारत आए हुए थे? तो दोस्तों शाहजहाँ के शासनकाल में क्या किया था, ये भारत आए हुए थे। तो दोस्तों शाहजहाँ ने क्या किया, मयूर सिंहासन का भी निर्माण कराया हुआ है। अगला प्रश्न है, भारत में किसकी शताब्दी में भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई? तो दोस्तों जो है कौन सी शताब्दी में, तो है छठवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई। और छठवीं शताब्दी में क्या चल रहा था दोस्तों, गुप्त वंश जो है उस समय भारत में चल रहा था। अगला प्रश्न है, वह मुगल शासक जिसे अपने जीवन काल में ही गद्दी से वंचित करके कैदी बना दिया गया, तो वो क्या है दोस्तों, शाहजहाँ है। शाहजहाँ ने क्या किया था, वो अपने जीवन काल में ही अपने गद्दी पर बैठे हुए भी उनको क्या बना लिया था, क्या था, उसको कैदी बना लिया गया था। अगला प्रश्न है, मुगल शासक हुमायूं के पिता का क्या नाम था? तो हुमायूं के पिता का नाम जो था वो क्या था, अकबर था। अगर अगला प्रश्न है, मुगल शासक जहांगीर ने अपने दूत के साथ किस चित्रकार को ईरान भेजा? तो ईरान भेजने वाला जो है वो कौन है दोस्तों, बिश्रादास। बिश्रादास क्या है, वो अब उसके चित्रकार हैं जिन्होंने क्या किया था, जो शासक है मुगल शासक कौन, जहांगीर, उन्होंने क्या किया था, अपने दूत के साथ मिलकर चित्रकार जो बनाया हुआ था उसे ईरान भेजा हुआ था। अगला प्रश्न है, कुतुबनुमा के प्रयोग का आरंभ किस नदी में हुआ? तो दोस्तों जो है प्रयोग किस नदी में हुआ, किस सदी में हुआ, सॉरी किस सदी में हुआ, तो जो है तेरहवीं शताब्दी में हुआ है। अगला प्रश्न है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि किसके साथ हुई? तो दोस्तों जो शिवाजी के जो पुरंदर की संधि हुई है, महाराजा जय जो है जय सिंह के साथ इसका जो है संधि हुआ था, पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो अगला प्रश्न है दोस्तों, विजयनगर जो साम्राज्य है उसकी नींव किस दिल्ली सुल्तान के शासन जो समय रखी गई थी? तो दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के समय क्या किया गया था, इस विजयनगर साम्राज्य की नींव रखी गई थी। और विजयनगर साम्राज्य की जो नींव रखी गई है वो मैं इसी वीडियो में बताया हूँ एक क्वेश्चन के दौरान। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो हरिहर और बुक्का नाम के क्या है, दो भाई हैं जिन्होंने क्या किया था, इस जो है साम्राज्य की स्थापना रखी थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मध्यकालीन भारत में महत्तर और पटकिल पदनाम जो है किसके लिए प्रयुक्त होते थे? तो ग्राम मुखिया के लिए ये प्रयुक्त होते थे। अगला प्रश्न है, पाँच जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में को क्या किया था शिवाजी ने वाराणसी अर्थात काशी में क्या किया था, प्रसिद्ध विद्वान की श्री गंगा भट्ट से अपना राज्याभिषेक किस जो है स्थान पर कराया था? तो वहाँ पास जो है दोस्तों जो उत्तर प्रदेश के रायगढ़ जो जगह है वहाँ पास इन्होंने क्या किया था, अपना राज्याभिषेक करवाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बैरम खां के पतन के पश्चात बाबर किसके प्रभाव में आ गया? तो बाबर जो है महान अनंगा के जो है प्रभाव में आ गया। तो आप इसे सीरियल, टीवी सीरियल और मूवी में आप इसे ज़रूर देखे होंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्धमान महावीर किस गणतंत्र में थे? तो दोस्तों वो किस गणतंत्र थे, मतलब क्या थे, वो लिच्छवी गणतंत्र में थे। दोस्तों इस तरह इस वीडियो में मैंने 40 क्वेश्चन को कवर कर दिया है और ये 40 क्वेश्चन है दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कभी ना कभी कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछा गया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हो, अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें और साथ ही साथ मेरे इस वीडियो के बारे में कुछ भी कहना तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर करें। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को Whatsapp ग्रुप पर, Facebook ग्रुप पर, इंस्टाग्राम में जितने भी स्टडी मटेरियल ग्रुप हैं वहाँ इसे शेयर करें ताकि इस वीडियो का फ़ायदा उसे भी मिल सके। दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए हो तो नीचे रेड बटन दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पास क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो दोस्तों आप आसानी से देख सकोगे। तो मेरे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.